आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो बच्चों, क्वेश्चन दे रखा है कि समान विद्युत वाहक बल emf वाले दो सेलों का आंतरिक प्रतिरोध R1 और R2 है और ये दोनों सेल श्रेणी क्रम में एक प्रतिरोध R के साथ जुड़े हैं, ठीक है। प्रतिरोध R का मान क्या होगा जिसके लिए दूसरे सेल के सिरों के बीच विभवांतर शून्य हो। तो ऑप्शन हमें यहाँ पे दे रखा है बच्चों ए, बी, सी और डी, बताना इनमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। तो प्रतिरोध R का मान क्या होगा जिसके लिए दूसरे सेल के सिरों के बीच विभवांतर शून्य हो, ठीक है। तो पहले तो यहाँ पे हम देख लेते हैं बच्चों कि ये पहला सेल है बच्चों, मान लेते हैं E1, और दोनों सेल बच्चों यहाँ पे क्या है, समान विद्युत वाहक बल, विद्युत वाहक बल दोनों का समान है और आंतरिक प्रतिरोध इनके अलग अलग है। तो मान लेते हैं विद्युत वाहक बल E, आंतरिक प्रतिरोध R1, और दूसरा सेल है बच्चों जिसका विद्युत वाहक बल मान लेते हैं बच्चों ये भी समान है E, और लेकिन इसका आंतरिक प्रतिरोध क्या है बच्चों, अलग है, ठीक है, R2 है। अब इसके साथ एक बाह्य प्रतिरोध जुड़ा हुआ बच्चों, मान लेते हैं कैपिटल R एक बाह्य प्रतिरोध है इसके साथ, ठीक है बच्चों, कैपिटल R एक बाह्य प्रतिरोध है। तो हमें क्या बताना है, दूसरे सिरे के सेल के बीच विभवांतर शून्य हो, ठीक है। दूसरे सेल के बीच विभवांतर मतलब मान लेते हैं बच्चों ये पहला है वन, टू और थ्री, तो दूसरे सेल की अगर बात करें तो बी टू थ्री के बीच विभवांतर क्या हो बच्चों, शून्य हो, ठीक है। तो इनके बीच विभवांतर शून्य है ऐसा क्वेश्चन में दे रखा है, तो इनमें से क्या ऐसा होना चाहिए कि R two minus R one हो या R one minus R two या आर वन और आर टू, क्या ऐसा हो कि यहाँ पे हमें मतलब प्रतिरोध आर का मान क्या हो बच्चों कि हमें दूसरे और तीसरे के बीच विद्युत वाहक बल का मान शून्य मिले, ठीक है बच्चों। तो सबसे पहले यहाँ पे हम क्या देखते हैं बच्चों, सबसे पहले यहाँ पे हम देखते हैं कि हम क्या लिख सकते हैं बच्चों। तो अब देखिए बच्चों यहाँ पे अगर हम मान लेते हैं आई धारा इससे बह रही है तो इस पूरे परिपथ में आई धारा बहेगी, ठीक है। तो क्या हम किरचॉफ का द्वितीय नियम लगा सकते हैं बच्चों? किरचॉफ के द्वितीय नियम से देखिए अगर ये धनात्मक ये ऋणात्मक ये धनात्मक ये ऋणात्मक, अब धारा इस दिशा में बह रही है तो हमें पता है बच्चों धारा हमेशा अधिक विभव से कम विभव की ओर बहती है, इसे हम धनात्मक इसे ऋणात्मक विभव मानते हैं। अब इधर की ओर धारा आएगी बच्चों तो इसे हम धनात्मक इसे ऋणात्मक माने। सिमिलर बच्चों यहाँ पे इसे धनात्मक इसे ऋणात्मक मानते हैं क्योंकि धारा में पता है बच्चों इस दिशा में जा रही है और अधिक विभव से कम विभव की ओर जाती है। तो हम देखते हैं बच्चों, हम देखते हैं कि क्या होगा यहाँ पे। अगर हम एक पाथ डिसाइड करते हैं, एक पाथ डिसाइड करते हैं कि अगर हम इस पाथ में आ रहे हैं, ठीक है, तो कहीं से भी स्टार्ट करते हैं बच्चों। यहाँ पे अगर हम इधर से स्टार्ट करें तो क्या लिख सकते हैं कि अगर मान लेते हैं यहाँ से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो इस दिशा में देखिए बच्चों एरो हमारा धनात्मक की ओर आ रहा है तो ई धनात्मक लेंगे। उसके बाद इस दिशा में आते हैं तो एरो ऋणात्मक की ओर आ रहा है बच्चों, तो माइनस का आई इंटू आर इस प्रतिरोध के मध्य विभवांतर होगा। अब एरो इस दिशा में देखिए बच्चों क्या आ रहा है, माइनस, तो माइनस का क्या हो जाएगा बच्चों, again I into R two. अब देखिए बच्चों इधर एरो धनात्मक की ओर आ रहा है प्लस ई, अब इधर एरो क्या बच्चों ऋणात्मक की ओर आ रहा है, इसलिए माइनस का क्या हो जाएगा बच्चों आई इंटू आर वन बराबर शून्य, ठीक है। क्योंकि हम जानते हैं बच्चों किरचॉफ का द्वितीय नियम क्या होता है बच्चों कि इस बंद परिपथ में कुल विभवांतर जो होता है बच्चों शून्य होता है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं बच्चों इस तरह से। तो यहाँ से देखिए बच्चों का धारा का मान निकालते हैं, ठीक है? तो क्या हो जाएगा? ई ई टू ई हो जाएगा बच्चों, ये बराबर हो जाएगा आई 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 तो आई कॉमन हो जाएगा। और यहाँ पे हमें मिलेगा अपोजिट साइड में आने के वजह से अभी धनात्मक हो जाएँगे तो आर आर वन और are to हम लिख सकते हैं, राइट बच्चों? सो आई का मान अगर हम देखें बच्चों तो आई बराबर हो जाएगा टू ई बटा, क्या होगा बच्चों ये? टू ई बटा हो जाएगा बच्चों यहाँ पे capital R plus R one plus R two, ठीक है? तो यहाँ पे देखिए बच्चों, यहाँ पे आई का मान तो हमने निकाल लिया अभी। अब हम क्या देखते हैं बच्चों यहाँ पे, अगर हम दो और तीन के मध्य अगर हम क्या चाहते हैं बच्चों, विभवांतर शून्य चाहते हैं, तो हमें पता है बच्चों विभवांतर हम कैसे निकाल सकते हैं, E minus I into R, E minus I into R two होगा, क्योंकि यहाँ पे प्रतिरोध क्या है बच्चों, आर है, ठीक है? तो are to है तो are to हो जाएगा। तो इस तरह से विभवांतर निकाल सकते हैं दो और तीन के बीच, ठीक है बच्चों? तो ये विभवांतर शून्य है तो शून्य होने के कारण हम लिख सकते हैं बच्चों शून्य बराबर E minus I into R two, और ई इक्वल्स टू हमें क्या मिलेगा, I into R two. I का मान हमें निकालना है बच्चों, तो क्या हम लिख सकते हैं आई बराबर ई बटा are to, इसे मान लेते हैं, इसे अगर हम समीकरण ए माने, इसे समीकरण बी मानते हैं, ठीक है बच्चों, इसे हमने समीकरण बी माना। अब समीकरण बी से आई की वैल्यू समीकरण ए में रखें तो हमें क्या मिलेगा बच्चों, यहाँ पे समीकरण ए व बी से हमें क्या मिलेगा बच्चों, हमें मिलेगा ई बटा क्या हो जाएगा बच्चों, ये ई बटा हो जाएगा, यहाँ पे हम लिख सकते हैं are to बराबर टू ई बटा capital R plus R one plus R two होगा, ठीक है। तो देखिए बच्चों ये तो कैंसिल हो जाएगा, तिर्यक गुणा करते हैं तो तिर्यक गुणा करने में हमें मिलेगा R plus R one plus R two बराबर हो जाएगा टू are to. तो यहाँ से आर बराबर हमें क्या मिलेगा बच्चों, आर बराबर हमें मिलेगा, अब two R two minus R two तो बचेगा are to और माइनस आर वन, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा बच्चों, ठीक है। जो हमें संबंध मिल रहा है वो क्या होना चाहिए, R two minus R one, correct option A हो जाएगा, राइट। सो थैंक यू बच्चों।
Class सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।